आज मैं आई ही तेविलाल पार्ग ओवे मॉर्णिंग में तो आप सभी देख सकते हो कि मेरे आसपास के तुम व्यादा फॉग है इतनी फॉग है कि आसपास के चीज़ें दिखी नहीं रही है लेकिन अभी फिलाल जो आसपास के चीज़ें दिखी है कि लाइट है यहां पर चलिए मैं आप सभी को यहां की थोड़ी प्यूटी दिखाती हुँ तो सबसे पहले यहां पर एक स्टैच्चू है जो कि मैं जो गवाल अच्छा लगा और इसके नीचे जो पानी है यहां पर पहले है ना समर्स में फांटेन शो होता था तो अब भी फिलाल नहीं हो रहा है में पस्पी जैसे तो जब होगा मैं आपको ज़रूरी दिखाऊंग तो मैं सुबह सुबह आने में ठोड़ा अलकस हुआ था क्यूंकि सर्दियों में रचार छोड़ना किसी अच्छा नहीं लगता और बच्चों तो डेफिनेटली नहीं तो इसलिए मैं थोड़ा मैंने थोड़ा कश्ट किया और यहां पर आई हम तो यहां पर ज़ूर की भी लगाये हो यह संदर्ता के लिए जो कि मुझे भी बहुत अच्छे लगे तो आप लोग सोच रहे होंगे कि यह फोग आती कहां से है कि मैं भी यह सोचती थी पहले जो मैं चोटी थी तो मैं पो बता दूँ कि जो पहाडी इलाके होते हैं वहापे स्नोफोल होती है जिसके जैस बनाती है इसलिए मैं आपको सोभी को कहूंगी कि आप अपनी रजाईयों में ही रहे भाहर ना निकले क्योंकि यह बहुत थंड है और अगर आपको निकलना है वाक करने आनी है तो मेरी तरह बिल्कुल पैक हो गया है तो अब आपको पता चल गया कि फोग कैसे होती है तो बहुत निकलेगा क्योंकि यहां पे अगर जादा पॉलूशन मिक्स हुआ फॉग में तो वह हाम भी दे सकता है यह किसानों के लिए भी बहुत जादे यूसफुल होती है कभी कभार फॉग और जैसे कि आप सभी को पता है तीन चार दिन से बहुत जादा रेन्फॉल भी हो नेचर से रिकोर्स करोंगे कि थोड़ी सी रेन्फॉल कम कर दो और मैं आप से लिए को दिखाना जाहूँगी कि इस एरिया में यह आप देख में गोल गोल है रेक्टेंगल है जो भी आप से लिए कि ऐसी है यह स्टाइल है नहीं अगर आप इस इमेज को उपस लेखोगे अच्छा लगा मुझे और अभी मैं आपको और चीज़ा नहीं दिखाऊंगी क्यूंकि मैं अपने किसी और व्लोग में दिखाऊंगी आपको जिसमें मैं इस वार्ट का टूर करने वाले हूँ तो इस व्लोग के लिए इतना ही आई-आपको अच्छा लगा मिलते हैं में न हुआ है